Hello friends, welcome to the family of smart school, easiest way of learning. तो फ्रेंड्स, आज की हमारी ये वीडियो है उन कैंडिडेट्स के लिए जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू में अंडर ग्रेजुएट कोर्स में फर्स्ट सेमेस्टर में admission लेना चाहते थे किसी गवर्नमेंट college में, और जो कि समय रहते admission नहीं करवा पाए। तो अब उनको ये चिंता थी कि गवर्नमेंट college में उनको admission मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो उनके लिए बहुत ही राहत भरी खबर है कि गवर्नमेंट college ने admission लेने का एक और मौका यहाँ पर आपको दिया है। तो उसके लिए आप इस वीडियो में बने रहें, हम आपसे डिस्कस करेंगे किस college ने अपना admission notice दोबारा से जारी किया है, कहाँ पर आपको admission लेने का एक और मौका यहाँ पर मिल रहा है। तो जो भी साथी हमारे jammu university में अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में फर्स्ट सेमेस्टर में यहाँ पे admission लेना चाहते थे गवर्नमेंट college में, तो वो इस वीडियो को जरूर देखें और प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए अब सीधा चलते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधा चलते हैं जो गवर्नमेंट college का जो ऑफिशियल नोटिस आया है उसको देखते हैं कि क्या-क्या, अ, उसमें, अ, टाइम एक्सटेंड किया गया है या क्या नोटिस में उसमें बताया गया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आपके सामने है office of principal government degree college Kunjwani Jammu, यानी कि जीडीसी कुंजवानी ने यहाँ पे अपना जो admission notice 2 यहाँ पर जारी कर दिया है। जो डेट है वो, अ, 13 अगस्त 2022, यानी कि आज की डेट में ये नोटिस इशू किया गया है, admission notice सेकंड जिसको हम बोल सकते हैं, यहाँ पर जारी किया गया है। दूसरा मौका यहाँ पर दिया गया है उन कैंडिडेट्स के लिए जिन्होंने फर्स्ट फेज में admission यहाँ पे नहीं लिया था, तो उनके लिए यहाँ पर दूसरा मौका है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या मैंशन किया गया है। It is hereby notified for the information of the all the candidates who are desired of seeking admission in GDC Kunjwani that the application form for admission to semester 1 Google form available on college website is accepting responses with effect from, uh, 12 August 2022, which shall be open up to 15 August 2022. अ, देखिए, इस साफ-साफ इसमें बताया गया है कि जो भी यहाँ पे जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जीडीसी कुंजवानी में admission लेना चाहते हैं, उसमें admission लेने के इच्छुक हैं, वो 12 अगस्त से 15 अगस्त तक जो, जो ऑफिशियल वेबसाइट है जीडीसी की, उस पर जाके ये admission फॉर्म यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो साथ ही आगे देखते हैं, moreover the candidates who have figured in the first merit list and haven't taken admission up to 13 August 2022 have to apply again. तो देखिए, यहाँ पर जो admission का फेज़ 1 हुआ था उसमें आ, क्या हुआ था कि 13 अगस्त तक का समय दिया गया था। जब जो पहली मेरिट लिस्ट निकली थी, यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनती है, आप सभी को पता होगा। तो जिन भी कैंडिडेट्स, जिन भी स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे 13 अगस्त तक यानी कि आज तक admission नहीं ली है, तो अब उनको क्या होगा कि उनको जो फॉर्म है वो फिर से फिल करना पड़ेगा। उनको जो फर्स्ट मेरिट, मेरिट लिस्ट थी उसके बेस पे, उसके बिहाफ पे यहाँ पे admission नहीं दी जाएगी। वो जो आपके जो, आ, आपके क्या कहते हैं वैलिडिटी थी उसकी admission लेने की, वो यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है आज की डेट में। तो उसके लिए अगर आप दोबारा admission वहाँ पे लेना चाहते हैं तो आप दोबारा मीन्स अगर आप वहाँ पे admission लेना ही चाहते हैं तो आपको वहाँ पर दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा। तो देखिए आगे क्या लिखा है, the second list, merit list will be displayed on 16 August 2022 which shall be valid up to 18 August 2022। तो देखिए जो सेकंड मेरिट लिस्ट इसकी आएगी वो 16 अगस्त को डिस्प्ले की जाएगी। 15 अगस्त तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसी के बेस पे जो मेरिट लिस्ट बनेगी जीडीसी कुंजवानी की, वो 16 अगस्त को जो ऑफिशियल वेबसाइट है कॉलेज की, वहाँ पे डिस्प्ले कर दी जाएगी और उसके मुताबिक आपको 18 अगस्त तक वहाँ पे एडमिशन लेनी है। अगर आप 18 अगस्त से पहले अपने जो एडमिशन की फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट नहीं करते तो आपका फिर से जो आपकी वैलिडिटी है एडमिशन लेने की उसको वहाँ पर रद्द कर दिया जाएगा। तो आई होप ये जो सभी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जीडीसी कुंजवानी की आपको अच्छे से समझ आ चुकी होंगी। तो फिर भी अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हैं, हम उसको क्लैरिफाई करने की बिल्कुल आपकी मदद करेंगे उसमें। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe our channel for latest updates. Thank you.